नमस्कार, स्वागत है आपका Living India News में। आपके साथ मैं हूं साक्षी शर्मा और शुरुआत करते हैं खबरों की। अब से तीन महीने के बाद Haryana में विधानसभा चुनाव होंगे, लिहाजा सभी राजनीतिक पार्टियों ने इसके लिए तैयारियां भी शुरू कर दी। बता दें, लेकिन चुनाव से पहले प्रदेश में गुटों में बटी कांग्रेस जांच एजेंसियों के साय में फंसती जा रही है। कांग्रेस के दिग्गज नेता ED और IT के रडार पर हैं। इन नेताओं पर केंद्रीय जांच एजेंसियों ने पूछताछ करनी भी शुरू कर दी है। बता दें कि पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कांग्रेस विधायक कुलदीप बिश्नोई की मुसीबतें अब बढ़ती नजर आ रही हैं। हुड्डा बीते दिन से ED के सवालों का सामना कर रहे हैं, तो वहीं बिश्नोई परिवार चार दिन से इनकम टैक्स के सवालों में घिरा हुआ है। आज जब हिसार स्थित बिश्नोई के घर पर आयकर विभाग की रेड पूरी हुई तो अधिकारी कुलदीप बिश्नोई को अपने साथ पूछताछ के लिए दिल्ली ले गए। हुड्डा पर जमीन घोटालों के साथ साथ मनी लॉन्ड्रिंग के भी आरोप हैं, तो वहीं बिश्नोई परिवार पर हुई रेड भी मनी लॉन्ड्रिंग के शक के साथ जोड़ी जा रही है। चलिए सीधे रुख करते हैं हमारे संवाददाता विनीत कपूर का, जो हमारे साथ इस वक्त लाइव जुड़ चुके हैं। विनीत, आगामी समय में विधानसभा चुनाव है, अगर इन दोनों मामलों को देखें, जहां हिसार में कुलदीप बिश्नोई के मामले को देखें, जो कि बीते चार दिनों से उनका पूरा परिवार इनकम टैक्स की रेड को झेल रहा है, मुसीबतों को झेल रहा है, वहीं अब भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर भी ED ने शिकंजा कसा है। बीते दिन भी उनसे 10 घंटे तक पूछताछ की गई और आज एक बार फिर जब वो कोर्ट में पेश हुए उसके बाद ED ने उन पर शिकंजा कस लिया। तो कांग्रेसी नेताओं की, या कहूं कि कांग्रेस के दिग्गज नेताओं की मुसीबतें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। आगामी विधानसभा चुनाव की उनकी राह आसान नजर नहीं आती।
बिल्कुल साक्षी, देखिए सीधे तौर पर अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा की बात करें तो पिछले काफी समय से भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो है वो मुश्किलों का सामना कर रहे हैं, क्योंकि एजेएल प्लाट आवंटन मामले की बात करें, मानेसर लैंड डील की मांग करें, या फिर हम तीसरा जो गुरुग्राम का शिकोरपुर इलाका था उस इलाके के अंदर जो भूमि का आवंटन हुआ था या फिर जो सीएलयू होते उस मामले की बात करें, कई मामलों की जाँच सीबीआई कर रही है, कई मामले विजिलेंस के पास थे और सीधे तौर पर ED ने भी अब हुड्डा के ऊपर शिकंजा जो है वो कसना शुरू कर दिया है। लगातार हुड्डा के साथ ED के जो अधिकारी हैं वो पूछताछ कर रहे हैं। कल लगभग 10 घंटे तक हुड्डा के साथ Chandigarh के अंदर ED जो मुख्यालय है वहां पर कहीं ना कहीं पूछताछ की गई और अगर आज की बात करें तो दोपहर बाद हुड्डा जो है यहां पर पहुंच गए थे और अब तक हुड्डा के साथ यहां पर पूछताछ जो है वो लगातार जारी है। इसी तरह से अगर कुलदीप बिश्नोई की बात करें तो जिस तरह से इनकम टैक्स की दबिश हुई और लगातार तीन दिन इनकम टैक्स की टीम जो है वो उनके घर पर मौजूद रही और चप्पा चप्पा खगालती रही, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग के जो मामले हैं उसमें सीधे तौर पर जिस तरह से दोनों के ऊपर ही आरोप लगे हुए हैं और आज चौथा दिन था और चौथे दिन भी सीधे तौर पर जो कुलदीप बिश्नोई के बेटे हैं उनको ED की टीम जाते जाते साथ ले गई और फिलहाल भी कहीं ना कहीं जो दिल्ली का जो।
कुलदीप बिश्नोई का घर है वहां पर उसके भव्य जो बेटा है उनको वहां पर ले जाया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं मुश्किलें जरूर जरूर कांग्रेसी नेताओं की बढ़ती हुई नजर आ रही हैं और सीधे तौर पर जिस तरह से रणदीप सिंह सुरजेवाला की बात करें या अन्य कांग्रेसी लीडर्स की बात करें, वो इसको राजनीतिक से प्रेरित बता रहे हैं। सीधे तौर पर कह रहे हैं कि राजनीति जो है वो हावी होती नजर आ रही है और सत्ता पक्ष जो है वो कहीं ना कहीं इस तरह की एजेंसियों का इस्तेमाल करके कांग्रेसी नेताओं की आवाज जो है उसको दबाने का प्रयास कर रहा है। हालांकि अगर हम सत्ता पक्ष के नेताओं की बात करें तो वो ये बात कह रहे हैं कि जब भी किसी पॉलिटिकल पार्टी के नेता के ऊपर दबिश दी जाती है या फिर उससे पूछताछ की जाती है तो उसको राजनीतिक ढंग जरूर दिया जाता है, लेकिन ये पिछली सरकार की जो अनियमितताएं रही हैं उसी की देन है। इसी वजह से लगातार जांच का दायरा जो है वो घिरता हुआ नजर आ रहा है। जी
जी बिल्कुल विनीत, अगर दोनों ही कांग्रेसी नेताओं की बात करें तो दोनों ही मामले मनी लॉन्ड्रिंग के देखे जा रहे हैं। जिस तरह से भूपेंद्र सिंह हुड्डा का मामला तो मनी लॉन्ड्रिंग का है ही, लेकिन इसके साथ ही जो कुलदीप बिश्नोई का केस है उसे भी मनी लॉन्ड्रिंग से जोड़कर देखा जा रहा है। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है, उनके डायमंड बिजनेस को लेकर भी ये जो चीजें हैं वो तार कहीं ना कहीं जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए सीधे तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग की बात करें तो देना दोनों ही नेताओं पर मनी लॉन्ड्रिंग का जो साया है वो गर्माता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरह से अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा की बात करें तो कई मामले हैं, क्योंकि अगर हम पंचकुला कोर्ट की बात करें तो मानेसर लैंड डील मामला जो है वो पंचकुला कोर्ट में विचाराधीन है। इसी तरह से ए एजेएल मामले की बात करें जो कि कह सकते हैं कि नेशनल हेराल्ड जो पेपर है उसको जो ज़मीन आवंटित भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने की थी वो भी विवादों के घेरे में है। इसी तरह से गुरुग्राम के शिकोरपुर इलाके की बात करें या कुछ और इलाकों की बात करें तो वहां पर जिस तरह से रॉबर्ट वाड्रा की कंपनी डीएलएफ को फायदा पहुंचाने का काम किया गया, इस तरह के आरोप उनके ऊपर लगाए गए। तो कई ऐसे मामले हैं जो विचाराधीन है और जिन पर लगातार जो चाहे विजिलेंस की बात करें या सीबीआई की बात करें और अब ED की बात करें, अपनी जांच करती आ रही है। पूछताछ का दौर लगातार हुड्डा के साथ जारी है। और मनी लॉन्ड्रिंग की बात करें तो जिस तरह से कुलदीप बिश्नोई के ऊपर इनकम टैक्स विभाग की जो दबिश है वो कहीं ना कहीं ना कहीं डलती है और उसमें सीधे तौर पर उसको मनी लॉन्ड्रिंग से जोड़कर देखा जाता है। इससे जोड़कर देखा जाता है कि जो आय कुलदीप बिश्नोई दिखा रहे हैं वो उनके स्रोतों से काफी अधिक है। तो ऐसे में हर एक पहलू के ऊपर यहां पर कहीं ना कहीं मंथन भी चल रहा है और सीधे तौर पर बड़ी जांच का विषय भी है ये।
बिल्कुल।